बर्मिंगम कॉमन वेल्थ केम्स में रविवार रात देश को तीसका गोल्ड दिलाने वाले वेट लिप्टर अंचिता शेवली ने अपनी सफलता का श्रय बड़े भाई आलोक मा पूनी मा और कोच हो दिया है अंचिता की पास एक समय ऐसा था तब खाना खाने तक के पैसे नह में वेट लिफ्टिंग शुरू की थी लेकिन 2013 में पिता का देहांत हो गया तंगी इतनी थी कि पिता के अंतिम संस्कार के लिए भी पैसे नहीं थे मा के लिए दोनों बेटों की डाइट का इंतजाम करना मुश्किल होने लगा जिसको देखते हुए अंचिता के बड़े भ मश्दूरी करते थे आलो का अगे बताते हैं कि 2014 में अंचिता का पूरे के आर्मे स्पोर्ट्स इंस्टिटूट में चैन हो गया था फिर उन्हें ने नेशनल केम के लिए चुन लिया गया इस खेल में डाइट खर्च जादा है ऐसे में डिये के बाद भी उसकी डाइट मां को भी खेतों में मश्दूरी करनी पड़ी हमने पैसे बचा कर अंचिता को फेजे ताकि वहां अपनी डाइट पर ध्यान दे 2018 में खेलों में सेलेक्शन होने के बाद अंचिता को फॉकेट मैनी मिलने लगी इसके बाद उनके डाइट खर्च का बोच कम हो गया अव्वे केंद्र सरकार के टॉप्स योजना में भी शामिल है आलोक ने कहा कि अंचिता ने बंगाल से नेशनल स्तर पर और देश के लिए इंटरनेशनल स्तर पर कई टूनामेंट मेडल भी चीते देश के कई राचियों में नेशनल और इंटरनेशनल स्तर पर मेडल जीतने के बाद खिलाडियों को राज सरकार से मदद मिलती है लेकिन अंचिता को बंगाल सरकार से आज तक कोई मदद नहीं मिली वीडियो को झाल